हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel SSC coaching class में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे रीजनिंग के तीन बेहतरीन प्रश्न जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। हम वही प्रश्न बताते हैं जो आपके एग्जाम से संबंधित हैं। देखिए दोस्तों, ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर वन, दिए गए समीकरण में किन दो चिन्हों को आपस में बदल दिया जाए कि समीकरण संतुलित हो जाए। देखिए दोस्तों, एक समीकरण दिया है, इसे हमें संतुलित करना है। देखिए दोस्तों, ऐसे एक प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो हम इसलिए वीडियो आपके लिए बनाए हैं। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। आप सोचते होंगे इसमें से कौन सा रखें कि हमारा आंसर सही हो जाए। देखिए दोस्तों, क्या करेंगे, आप थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा और क्या करेंगे, देखिए सात से पैंतीस कट जाएगा ना, तो क्या कर देंगे, प्लस के स्थान पर क्या कर देंगे, भागे कर देंगे। तो क्या है पैंतीस, ठीक है, और भागे सात कर देंगे, ठीक है, और गुने दो कर देंगे, ठीक है, और भागे के स्थान पर क्या कर देंगे, प्लस, ठीक है। देखिए क्या किए हैं, अब भागे का स्थान प्लस कर देंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा पाँच बराबर क्या लाना है हमें पंद्रह। तो इसे सॉल्व करते हैं। देखिए अगर सात से हम पैंतीस में भाग देंगे कितना बार जाएगा, पाँच बार जाएगा, ठीक है, पाँच हो गया गुने दो हो गया प्लस पाँच हो गया, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, इससे इसमें गुणा कर देंगे, कितना हो जाएगा, पाँच गुना दस हो जाएगा और प्लस पाँच और बराबर पंद्रह। देखिए दोस्तों आ गया हमारा, ठीक है, हमने समीकरण शुद्ध कर दिया, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। क्योंकि देखिए दोस्तों, पहले क्या किया हमने, भागे के स्थान पर प्लस रख दिया, ठीक है, और प्लस के स्थान पर भागे रख दिया, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। चलिए दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दूसरा, दिए गए समीकरण में किन दो चिन्हों को आपस में बदल दिया जाए कि समीकरण संतुलित हो जाए। देखिए दोस्तों, हमें एक समीकरण मिला है, ये समीकरण गलत है, ठीक है, तो हमें इसे संतुलित करना है, यानी कि सही करना है। इसमें क्या करना है, हमें दो चिन्हों को आपस में बदल देना है और समीकरण सिद्ध कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, इसमें सिद्ध करते हैं। देखिए हम कैसे सिद्ध कर लेंगे, आप सोचते होंगे कि हम इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा कि कौन कौन सा चिन्ह हम चेंज करेंगे। देखिए क्या करेंगे, अगर प्लस के स्थान पर भागे कर देंगे, ठीक है, और भागे के स्थान पर प्लस कर लेंगे तो हमारा समीकरण सिद्ध हो जाएगा। चलिए इसे सिद्ध करते हैं। देखिए तीन प्लस पाँच कर देंगे, गुने आठ कर देंगे और भागे दो माइनस दस कर लेंगे। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो क्या हो जाएगा, तीन प्लस फाइव, ठीक है, गुने, अब दो से आठ में भाग देंगे तो कितना बढ़ जाएगा, चार बढ़ जाएगा और माइनस हो जाएगा दस, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, तीन प्लस पाँच चौको बीस हो जाएगा, माइनस दस हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, देखिए तीन और बीस को जोड़ लेंगे, कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा और माइनस दस, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, आप घटाएंगे इसे तो हमारा तेरह। देखिए समीकरण शुद्ध हो गया। तो हमने क्या किया, भागे के स्थान पर प्लस रख लिया और प्लस के स्थान पर भागे रख लिया, यानी कि option number D, option number D हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये भी प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरे में क्या दिया है, दिए गए समीकरण में किन दो चिन्हों को आपस में बदल दिया जाए कि समीकरण संतुलित हो जाए। देखिए दोस्तों एक समीकरण है, ये समीकरण गलत है, इसे हमें संतुलित करना है। कैसे संतुलित करना है, दो चिन्हों को आपस में बदल देना है। देखिए चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है वही वाला हमें बदलना है, ठीक है। तो चलिए हम इसे बदलते हैं। कैसे बदलेंगे, देखिए इसमें क्या करेंगे, देखिए गुने के स्थान पर क्या रख देंगे, माइनस रख देंगे और माइनस के स्थान पर गुने रख देंगे। यही दो चिन्ह हमें बदलना है, ठीक है। तो चलिए इसे बदल के हम सॉल्व करते हैं। देखिए इक्यावन भागे तीन हो जाएगा, ठीक है, प्लस सत्रह हो जाएगा, ठीक है, प्लस सत्रह हो जाएगा, उसके बाद माइनस चौदह हो जाएगा, गुने दो हो जाएगा। तो चलिए इसे हम सॉल्व करते हैं। देखिए इक्यावन में तीन से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा और प्लस सत्रह, ठीक है, माइनस चौदह गुणे दो, ठीक है, माइनस चौदह गुणे दो, तो क्या हो जाएगा, सत्रह और सत्रह जोड़ लेंगे तो कितना चौंतीस हो जाएगा, चौंतीस माइनस चौदह गुणे दो, तो क्या कर लेंगे, चौंतीस में से चौदह घटा देंगे तो कितना बचेगा, वो बचेगा बीस हो जाएगा, ठीक है, बीस गुने दो हो जाएगा, ठीक है, बीस गुने दो हो जाएगा, यानी कि बीस में दो से भाग देंगे कितना आ जाएगा, चालीस। देखिए हमारा समीकरण शुद्ध हो गया, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। देखिए हमने क्या किया, माइनस के स्थान पे गुना रख दिया और गुना गुना के स्थान पे माइनस रख दिया, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ऐसे सभी प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों, आप मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में।